अधेरी रात का समय था और चेंगल में बारिश होने की कारण पानी भी काफी भर गया था और उस अधेरी रात में एक शेर का छोटा बच्चा बारिश के पानी में दोड़ता हुआ ना जानी कहा जाने की कोशिश में लगा था तभी उसी किसी के रोनी की आवाजे आनी लगती है और कुछ ड्रावनी चीखे भी सुनाई देनी लगती है उन आवाजों को सुनकर रगु रुख जाता है और उस आवाज को गोर से सुननी लगता है और बोलता है अरे ये रोनी की आवाज कहां से आ रही है और इसके साथ तो ड्रावनी आवाज भी आ रही है क्या मैं चल कर देखू रगु वहां से जानी लगता है तभी एक गाएं उसे आकर रोकती है और रगु से बोलती है बेटा तुम यहां कैसी यहां से जल्दी निकलो बेटा लेकिन आंटी यह रोने की आवाज कहां से आ रही है हमें चल कर देखना चाहिए मुझे लगता है कोई मुसीबत में है नहीं बेटा यह गलती मत करना तुम मेरे साथ चलो और उस आवाज को छोड़ो अब गाएं उस बच्चे को लेकर वहां से चली जाती है और उसी अपनी गुफा में लेकर आती है अगली सुवा होती है और चंगल से बारिस का पानी भी उतर जाता है और अब गाएं बोलती है बेटा तुम राज चंगल में अकेले क्या कर रहे थी और तुम्हारे माता पिता वो कहां है गाएं आंटी वो तो पता नहीं मुझे छोड़ कर कहां चले गए मैंने उन्हें काफी ढूंडा लेकिन मुझे वो कहीं भी नहीं मिले गाएंटी गाएंटी क्या मैं आपके साथ रह सकता हूं हाँ हाँ बेटा क्यों नहीं वैसे भी अभी तो मैं अकेली इस जंगल में रहती हूं मेरा भी साथ हो जाएगा और हम दोनों मजे करेंगे अब रगु गाएं के साथ जंगल में रहने लगता है और गाएं भी बिलकुल अपने बेटे की तरह ही उसका खयाल लगती है दिन ऐसे ही बीटते है हाँ भीटा ये तुम्हारी बेहन ही तो है और तुम्हें इसका खयाल भी रखना है हाँ मा मैं इसका अपनी जान से भी जादा खयाल लखूँगा और उसे खूब लाड़ प्यार करूँगा अब गाएं अपने दोनों बच्चों के साथ खुसी से जंगल में रहने लगती है दिन ऐसे ही बीटते है एक दिन रखू और उसकी बेहन श्रया दोनों अपनी मा के बताई हुए काम के लिए जंगल में जाते हैं और वो दोनों गलती से उसी रासे में चले जाते हैं जिस रास्ते से उस दिन रगु को चीखों की आवाजे आ रही थी, तभी रगु को फिर से वही चीखों की आवाजे आने लगती है। ये आवाजे सुनकर श्रेया डर जाती है और वो बोलती है, भाई मुझे इन आवाजों से पहुत डर लग रहा है, हमें वापस चलना चाहिए भाई। श्रेया मैं हूना तुम्हारे साथ, फिर तुम क्यों डर रही हो, मेरे होते हुए तुम्हें कैसा डर, तुम आगे आगे चलो, मैं तुम्हारे पीछे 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 आता हूँ, नहीं भाईया, आप आगे चलो, मैं आपके पीछे पीछे चलूँगी, मुझे पहुत डर ल जाती है ये सब देखकर रखु पहुत परेशान हो जाता है और वो श्रया को ढोलने लगता है तभी गाएं भी वहां आ जाती है और जब गाएं रखु को अकेला देखती है तो बोलती है अरे रखु बेटा श्रया वो कहां चली गई गाएं मा श्रया तो पता नहीं कहां चली मैंने उसे बोला था कि तुम मेरे आगे चलो लेकिन उसने मुझे मना कर दिया और फिर वो अचानक से ना जाने कहां गायब हो गई गाये जब यह सुनती है तो उसे रगु पर ही शक होनी लगता है उसी लगता है कि शायद रगु उसे मार कर खा गया और वो रगु को नफरत भरी नजरों से देखती है रगु भी गाये की नजरों को पहचान जाता है और वो बोलता है गाये मा क्या आप मुझे पर सब कर रही है रगु के ऐसा बोलने पर गाये उसकी बास सुने बीना चली जाती है तभी फिर से वो रोने की आवाजे आने लिगती है और गाये भी न और बहुत जल्द ही उस आवाज के पास पहुँच भी जाता है। वहाँ जाकर रगु को जो कुछ दिखता है उसे देखकर वह ड़ ड़ जाता है। वहां रगु देखता है कि उसके मा बाबा उस आवाज को जंगल के जानवरों को अपनी और बुलाने के लिए निकाल रही है और उन्होंने उसकी गाए मा और श्रया को उपर लटकाया हुआ है ये सब देखकर रगु आता है और सबसे पहली वो अपनी बेहन और गाए मा को नीचे उतारता है और रगु को देखकर शेनी बोलती है रगु बेटा तुम यहां मैंने तुम्हें कितना याद किया बेटा और देखो हम अपने मकसद में काम्याब होने के बस कुछ ही दिन दूर है फिर हमारे जिन्दगी बहुत आसान हो जाएगी अच्छा अगर इतना ही याद क्या तो छोड़कर क्यों गई थी आप मुझे बेटा मेरी मजबूरी थी ये जो कुछ भी हम कर रही है हम सब तुम्हारे लिए ही कर रही है हम बहुत जल सक्या फ्राप्त कर लेंगे फिर इस दुनिया में कोई हम से ज़्यादा ताकतवर नहीं होगा आप चुप करें चलो गाए मा यहां से और श्रया तुम भी और हा मा आज के बाद अगर आपने मेरे परिवार को इस नजर से भी देखा तो अच्छा नहीं होगा ये मेरा वो परिवार है जिसने मेरा उस वक्त साथ दिया जब मैं अकेला था और तुम दोनों ने अपनी इस लारज के चक्तर में मुझे छोड़ दिया था अब रखु वापस आता है गाएं अब रखु से बहुत शर्मिंदा थी और उसी अपनी गल्दी का एहसास भी हो गया था रखु बेटा मुझे माप कर दो मैंने तुम पर सक्किया मैं तो मा कहलाने की लायक मी नहीं रही पिस मुझे माप कर दो बेटा नहीं मा आप मुझे माफी क्यों मांग रही है आप मुझे डाटे और मुझे सही रास्ता दिखाए ये आपका हक है और एक बात और मा श्रिया मेरी बेहन है और इसके साथ मैं वो सब करने का सोच भी नहीं सकता मैं जानती हूँ बेटा इसलिए मैं तुमसे माफी मांग रही हूँ मैं अपने किये पर बहुत सर्मिंदा हूँ अब रगू वापस अपनी माता पिता के पास जाता है और उन्हें चेतावनी देता है और उन्हें उस जंगल से जानी का बोलता है बेटा तुम ऐसा क्यों बोल रही हो बस कुछ ही दिन बचे हैं हमें हमारी सक्तिया मिल जाएगी फिर तुम्हारी और हमारी जिन्दगी और आसान हो जाएगी अच्छा तो आप इसलिए यहां जिन्दा जानवरों की बली देती है मा इन अंध्विस्वासों से बाहर निकल आओ और जंगल के जानवरों को बख्ष दो अगर कोई और होता तो मैंने कब का उसे मार देना था आपने मुझे जनम दिया है इसलिए मेरे हाथ बंदे हुए हैं पीज यहां से चले जाओ ऐसा नहो कि मुझसे कुछ अन्होनी हो जाए अब शेरनी रगु से माफी मांगती है और वो दोनों जंगल छोड़ कर चले जाती है अब जंगल में फिर से खुश्या लोटाती है और रगु अपनी गाई मा और बहन के साथ खुशी खुशी रहने लगता है शीट इस कहारी से हमें सीख मिलती है अगर रिष्टे सच्चे हूँ तो खुशी एक होना माईनी नहीं रखता है कभी कभी गैर अपने से ज़्यादा अजीज हो जाती है और वो हमारे लिए वो सब कर जाते हैं जो हमारे लिए अपने भी नहीं कर पाते हैं तो गाइस आपको यह कहानी कैसी लगी हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं और अगर आपको यह कहानी पसंद आई है तो प्लेज इस वीडियो को लाइक करें शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें थैंक यू अमीर बाप, गरीब बेटा और शेरनी की किसमत बद्रिपूर जंगल का राजा बाला शेर बोहुत अमीर था उसके पास इतना खजाना था कि उसे खुद भी पता नहीं था कि उसके पास कितना खजाना है लेकिन वो जितना अमीर था उतना ही निर्दई और बेरहम भी था वो कभी भी अपने खजाने से रत्ती भर भी किसी को नहीं देता था बाला शेर को अपने खजाने पर बहुत घ्मन था वो जंगल में किसी से सिधे मुप बात भी नहीं करता था और बस अपनी ही एट में जंगल में घूमा करता था उसी जंगल में एक गरीब शेर्णी भी रहा करती थी वह शेर्णी इतनी गरीब थी कि उसके पास खाने के लिए कुछ नहीं था कभी कभी तो वह बेचारी भूखे पेट भी सोजाया करती थी शर्ला शेर्णी एक बहुत ही अच्छी और सबर करने वाली थी उसके पास जितना कुछ था वो उसी में ही हमेशा खुश रहा करती थी शेर्णी का एक छोटा बेटा था जिसका नाम था भोला भोला हमेशा ही अपनी मा से बोलता था मा हमारे पास इतना पैसा क्यों नहीं है जितना रगू और उसकी ममी पापा के पास है मुझे भी इतने पैसे चाहिए और इतनी ही ज़्यादा खिलोने भी चाहिए बेटा तुम्हें पता है ना हमारे पास इतना कुछ नहीं है और आज जब मैं काम पर जाओंगी तो मैं सुभा तुम्हारे लिए खिलोने जरूर लेकर आओंगी ऐसा मोल कर शेर्णी अपने बेटे को दिलासा देती है अगली सुभा होती है तो शेर्णी अपने काम के लिए निकलती है और वह अपने काम पर लग जाती है शेरणी हर रोज इधर से उधर लकडिया ढोने का काम क्या करती थी और इसके बदले में उसे जो कुछ भी पैसे मिलते थी उनसे वह अपना और अपने बेटे का पेट भरती थी शेरणी को आज काम करते करते रात हो जाती है और उधर उसका बेटा अपनी मा का इंतजार कर रहा होता है शेरणी इधर अपने बेटे को लेकर बहुत परिशान थी लेकिन आज उसका काम खतम होने का नाम ही नहीं ले रहा था तब ही अचानक से तेज हवाई चरनी लगती है और चंगल में तूफान आ जाता है तब ही एकदम से शेरणी का पूरा घर उसके बेटे के उपर ही गिर जाता है शेरणी जब वहाँ पहुंचती है तो वह अपने बेटे को पत्थरों के नीचे दबा हुआ देखती है ये सब देखकर शेरणी एकदम दंग रह जाती है और वह बोलती है नहीं ये क्या हो गया मेरा बच्चा कोई बचाओ इसे लेकिन इतने आधी तूफान में उसकी मदद करने के लिए वहाँ कोन आ रहा था अब शेरणी रोते हुई अपने बेटे को उन पत्थरों से निकालती है उसका बेटा बहुत जादा घायर हो गया था उसके सरीर से बेहत खून बह रहा था अब शेरणी जल्दी से अपने बेटे को लेकर आधी तूफान से जून्जती हुई भालु हकीन के होस्पिटर लेकर जाती है भालु हकीन उसके बेटे को ठीक करने के लिए सो सोने के सिक्के मांता है अब शेरणी बोलती है अब भालू भाई मैं कैसे भी करकी आपकी पाई पाई चुका दूंगी लेकिन पहले आप मेरे बेटे को ठीक कर दो अभी मेरे पास पैसे नहीं है नहीं पहले तुमें सारे पैसे जमा करने होंगे उसके बाद ही मैं इलाज सुरू करूंगा उससे पहले मैं कुछ नहीं कर सकता पहले पैसे लेकर आओ अब शेरणी को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था और वह दोटी हुई बाला शेर के पास जाती है और वहां जाकर वह बाला शेर से बोलती है बाला शेर महराज प्लीज मेरी मदद करो मेरा बेटा बहुत मुसीबत में है वो बहुत घायल हो चुका है और वो तो मरनी की कगार पर पड़ा है प्लीज आप मेरी बदद करो और मुझे कुछ पैसे उधार दे दो मैं जल्द ही आपके सारे पैसे लोटा दूगी हैं? मैं तुम्हारी मदद करूँगा मुझे कुछ पैसे दे दो चलो जाओ यहां से मैं तुम्हारी मदद नहीं करूँगा और दोबारा मेरे इलाके में नजर भी नहीं आना शेनी बेचारी वहां से मायूस होकर लोट जाती है और वह सीधा भालू के पास जाती है लेकिन तब तक उसका बेटा अपनी आखरी सासे भी तोड़ देता है और वह मर जाता है शेनी बेचारी मायूस होकर अपने बेटे को लेकर एक गड़े के अंदर लाकर दफन कर देती है लेकिन अब उसके मन में बहुत गुस्सा भरा था वो कुछ भी करके उन दोनों को खतम कर देना चाहती थी वो उन दोनों को अपने बेटे का कातिल समझने लगती है कुछ दिन ऐसे ही बीटते है और शेनी हर दिन मोखे की तलाश करती है कुद्रत भी उसके साथ थी एक दिन सुभा सवेरी बाला शेर जब जंगल में घूम रहा था तो वह घूमते घूमते एक दम से जमीन पर गिर जाता है और उसी पूरा जंगल घूमता हुआ नजर आता है बाला शेर को ऐसे जमीन पर पड़ा देखकर सभी जानवर वहां इकठा हो जाते हैं लेकिन कोई भी जानवर उसके पास नहीं आ रहा था अब शेर बोलता है अरे मुझे कोई उठाओ अरे कोई भालू डोक्टर कोई बुला लाओ शेर के पुकारने पर भी कोई भी जानवर उसके पास तक नहीं आता है तब ही शेर नी भी वहां आ जाती है और वो जब शेर का यह हाल देखती है तो बोलती है आज तुम्हें एहसास होगा कि दुख क्या होता है उस दिन मैं भी तुम्हारे पास अपने बेटे की जिंदगी की भीक मांगने आई थी लेकिन तुमने मेरे साथ जो सुरू किया था उसका सिरा तुम्हें मिला ही था अब लाओ अपने पैसे को निकाल कर और उससे अपनी खुद मदद करो और अभी तो रुको जरा मैं भी तुम्हें बताती हूँ अब शेर्णी जल्द इसे दोड़ कर जाती है और एक बोटल मिट्टी के तेल की लेकर आती है और उसे शेर के उपर छिड़क देती है और शेर्णी ये तुम क्या कर रही हो ऐसा मत करो मैं तुमसे माफी मांगता हूँ चाहे तो तुम मेरा सारा खजाना अपने पास ही रख लो लेकिन मुझे मत मारो लेकिन शेर्णी इस जालिम शेर की एक भी नहीं सुनती है और उसी आग से जला देती है और शेर वही पर जल कर मर जाता है अब जंगल के सभी जानवर शेर्णी को ही उस जंगल की राजगदी सोब देते हैं और शेर्णी को बाला शेर का सारा खजाना भी मिल जाता है लेकिन अब उसे कोई खुसी नहीं थी अब शेणी को वो सारा खजाना फिजूर लग रहा था और वो उस सारे खजाने को लेकर उस भालू के पास जाती है और उससे बोलती है भालू तुमने इन पैसों के लिए ही मेरे बेटे का इलाज नहीं किया था ये लो पैसे और आज के बाद इस जंगल में दिखाई मत देना ये तुम क्या बोल लही हो? ये मेरा हुस्पिटल है और मैं यहाँ से क्यो जाऊं? तुम साय्ब नहीं जानते कि ये मेरा जंगल है और मैं इस जंगल की रानी हूँ मैं जिसे चाहूं अब इस जंगल में रखूंगी इसलिए अब तुम यहां से जा सकते हो और दोबारा मुझे इस जंगल में दिखाई भी मत देना वरना यही मार डालूंगी अब शेनी उस फालू को भी अपने जंगल से चलता करती है और उस जंगल की महरानी बन कर उस होस्पिटर में मुफ्तिलाज करवाती है और इस तरह से वो अपना बदला भी पूरा कर लेती है और यह कहानी भी यही पर खत्म हो जाती है श्रीक इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि हगर हमारे पास एक तिनका भी है जिससे हम किसी की मदद कर सकती है तो हमें तिनका भर भी किसी की मदद जरूर करनी चाहिए उसे कभी मायूस नहीं लोटाना चाहिए वरना कुदरत भी हमारे साथ कुछ ऐसा ही सुलूप करती है तो गाईस आपको इस स्टोरी कैसी लगी हमें कॉमेंट करके जरूर बताई और अगर आपको यह कहानी पसंद आई है तो प्लीज इस रीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें ठेंक्यू जंगल से कुछ दूर एक नदी हुआ करती थी अक्सर ही जंगल वासी उस नदी से तैर कर दूसरे जंगल जाते थे वो नदी दो जंगलों में जाने के लिए एक दिवार की तरह थी अगर जंगल वासियों को किसी काम से दूसरे जंगल में जाना पड़ जाता था तो वह उस नदी को पार करके दूसरे जंगल पहुँचते थे लेकिन उस नदी को पार करना इतना आसान नहीं था अक्सर ही उस नदी को पार करने के लिए पार करें